लेकर सुरक्षा के व्यापक इंतिजाम किये जा रहे हैं इस रैली से पीम अजमेर संभाकी पांच लोग सभा सीट नागोर भीलवडा टोंक और अजमेर और राज समंद को साधेंगे रैली से पहले डिप्टी सीम दिया कुमारी ने मंत्री सुरेश रावत के साथ सभास्तल का जाइजा लिया ज़रान दिया कुमारी ने कहा कि पीम मोदी विक्सित भारत के विजन 2047 को पूरा करने जा रहे हैं वहीं राजस्थान में तीसरी बार 25 सीटे बीजेपी जीतेगी बता दे के पीम की सभा में शामिल होने के लिए मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा सीपी जोशी समेट तमाम नेता शामिल होंगे साथी सीम तिर्थ पुरोहित समाच से समवात भी करेंगे तो बड़ा ही खास रहने वाला है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का ये दोरा जिसे लेकर तयारियां भी बहत पुख्ता कर ले गई है खोर डिप्टी सीम दुया कुमारी भी तयारियों का जैसा लेने पहुची इस कारकरम में मुख्य मंत्री भजनलाल शर्मा भी शिरकत करेंगे साथी सियम जब इस सभा में पहुचेंगे तो तेर्थ पुरोहित समाच से भी समवात करेंगे तो पुरोहित समाच के वोट को भी साधने की कोशिश यहाँ पर बीजेपी द्वारा की जाएगे तो पीम मोदी की राजिस्थान में एक बार फिर से उंकार सुनाई देगी एक हफ़ते में लगातार ये तीसरी बार प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का राजिस्थान दौरा है तो कोट पूतली में पहले हैं उन्होंनों जनसभा की दो अप्रेल चुरू में जनसभा पाच अप्रेल को जनसभा की और आज पुशकर का दौरा कल दौसा में भी एक जनसभा करेंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी तो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं जहां पर कई सारे कारेक्रम आयुजित किये जा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी पहुँच रहे हैं अलग-अलग जगों पर किस तरीके से प्रधान मंत्री जब पहुँच रहे हैं तो लोगों में खासा उटसाइद प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जाते हैं उनका जादू जरूर चलता है तो दो अप्रेल की तस्वीर आप देख पा रहें जब कोट पूटली में प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने जन सभा को संबोधित किया प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की पुशकर में होने वाली विजहश शंखनाद रेली में शामिल होने के लिए डिपटी सीम दिया खुमारी पुशकर पहुची यहां उन्होंने पुषकर सर्वर में पूजा अच्छना की उन्होंने दावा किया कि भाजपा प्रदेश की सभी 25 सीटे जीत कर हैट्रिक लगाएगी परदान मंतरी नरिंद्र मोदी आज पुषकर में अपनी चुनावी सभा को सम्मोधित करेंगे यहां पुषकर उपमुख्य मंतरी तमाम लोग यहां पुछेंगे उपमुख्य मंतरी हमारे साथ हैं में सभी उनका मार दर्शन लेने आने वाले हैं अजमेर लोगसभा से भी नागौर लोगसभा से भी और हमारे माने मुख्यमंत्री जी भी पदाइएंगे तो बिलकुल सब लोग जैसा कि हर्बारी मोधी जी की सभा में आपने देखा होगा भीड़ भी होती है लोगों में उत शाले से आने वाले हैं सभा है ओसे तो आज आएंगे अलोग मोधी जी को देखने तो दूर दूर से लोग आते हैं यह कोई उस समय समध नहीं से आएंगे और वहां से नहीं आएंगे मेंसेज को सब्सक्राइब कि नियुक्त कि अर्ध को कोर्शल सेन के साथ अशूक सिंग न्यूजेटें अजमिर तो दिया कुमारी को आप सुन रहे थे डिप्टी सीम का दावा है कि सभी 25 सीटे जीतेंगे अरो करले तेस बीच मिल रहे एक और बड़ी खबर का जैपूर से सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कॉंग्रेस की चुनावी जन सभा से जुड़ी बड़ी खबर और अपडेट आपको बताते चले सोनिया गांधी मलिक आरजुन खड़के जैपूर पहुँच चुके हैं मैनिफेस्टों को जनता के बीच लांच किया जाएगा आज का दिन बड़ा ही मैतोपूर है कॉंग्रेस के लिए क्योंकि कॉंग्रेस आज अपना मैनिफेस्टों जनता के बीच रखेगी जैपूर से मैनिफेस्टों जनता के बीच रखा जाएगा आप देखना है कि लोगों से जुड़े कितने मुद्दे इस मैनिफेस्टों में होते हैं गोशना पत्र में होते हैं सबसे बड़ी खबर इस वक्त के आपको बता रहा है जहाँ पर आज बड़ी जनसभा होने वाली है यहाँ पर सोनिया गान्दी पहुच चुकी है कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्याक्ष मलिकार जुन खड़गे बेस वक्त जैपूर पहुचे हुए है आज कॉंग्रेस अपना मैनिफेस्टों जारी करेगी जिसे लेकर बेहत खास तैयारिया की गई है और कॉंग्रेस का दवा है कि यह वो मैनिफेस्टों है जिसके दम पर हम इस बार कमाल करके दिखाएंगे और जो लगातार बीजेपी 25 की 25 सीटे अपने खाते में करती आ रही है वो रिकॉर्ड तोड़ेंगे और इस बार कॉंग्रेस की जीत होने वाली है तो कुछी समय में मैनिफेस्टों जारी होने वाला है कॉंग्रेस की ओर से बड़ी खबर इस वक्त की आपको बता रहे है सोनिया गांधी पहुँच चुकी है जैपूर राश्ट्रिया ज्यक्ष मलिकारजून खड़गे भी इस वक्त जैपूर में मौजूद है कुछी समय में कॉंग्रेस अपना मैनिफेस्टों जारी करेगी लोग सभा के चुनावी रण में चुनावी शंखनात किया जाएगा कॉंग्रेस की ओर से जब सोनिया गांधी कॉंग्रेस का मैनिफेस्टों जारी करेंगी देखना बड़ा ही मैतवफून होगा कि मैनिफेस्टों में घुशना पत्र में कौन-कौन सी बातों को शामिल किया जाता है कौन-कौन से बड़े वादे किये जाते हैं जनता से मंच इसे तस्वीरे देखिए बेहत खास तैयारिया मंच पर कर ली गई हैं कॉंग्रेस नियाई पत्र दोहजार चॉबिस इससे पहले राहूल गादी की ओर से नियाई यात्रा निकाला गया जहाँ पर बड़े बड़े आरोप लगाए गए बीजेपी पर की बीजेपी लोग पतंत्र की हत्या कर रही और इसी को लेकर राहूल गादी की ओर से नियाई यात्रा निकाला गया और ये नियाई पत्र के नाम से इसे पेश किया जा रहा है नियाई पत्र दोहजार चॉबिस अपने मैनिफेस्टों का नाम रखा है कॉंग्रेस ने विशाल जनसभा का भी आ सबसे पहले आपको बताएंगे कि मैनिफेस्टों में कौन कौन सी बड़ी बाते हैं और मैनिफेस्टों को लेकर हम ये भी बताएंगे कि इनमें कौन कौन सी वो बाते हैं जो आप से तारूफ रखती हैं जो आप से जुड़ी हुई है जिनका फाइदा आपको अगर कॉंग्र कारे करता है वो भी अपने भीच दिगजों को पाकर बेहत उत्साहित नजर आ रहे हैं चूंकि राजस्थान से counts अपना मेनिफेस्टों जारी कर रहे हैं तो इसे लेकर जो काफी जा था खुश हैं और इसके साथ साथ उत्सख भी नजर आ कुछी समय का वक्त रह गया है जब सुनिया गांधी कॉंग्रेस का मेनिफेस्टो जारी करेंगी और कई बड़े एलान और वादे कॉंग्रेस की ओर से घोशना पत्र के जरीये किये जाएंगी अब देखना है कि क्या इसमें फ्री बीज भी दिये जाते हैं लोगों को जो से होगे आसिफ हमार साथ जूट चुके आसिफ कुछी समय का वक्त कॉंग्रेस की ओर से मैनिफेस्टो जारी किया जाना आज क्या तेयारिया वहाँ पर देख पा रहे है क्योंकि बड़ी खबर यह है कि सोनिया गांधी और मलिकार जुन खड़के पहुँच चुके हैं वहा सचीन पाइलेट हैं वह यहां पर अंदर मौझूद हैं पूर मुख्यमंत्री अशोग गैलोद भी अंदर मौझूद हैं स्वागत के लिए पहुचे हैं उनके सोनिया गांधी और पेंका गांधी मलिकार जुन खड़के के और साथी साथ ये तीनों दिगज जिसमें सोनिया दिगजों का एक सा जुटना न्याए पत्र की खोश्चना करना अपने आप में चुनाओं को लेकर बहुत बड़े संकीत देने की कोशिश है कॉंगरेस की तरफ से अब ये संकीत देने में कॉंगरेस कितनी खाम्याब रह पाती है ये अपने आप में देखने वाली बात उनके पीछे सचिन पाइलिट भी आपको जो है वो नजर आएंगे कोशिश करेंगे प्रिंग का इन दिगजों से बात करने की तूंकि लबाजमा बड़ा है सुनिया गांदी भी आपको जो है वो नजर आएंगी इस समय हमारी कोशिश उनसे बात करने की गोविन सिंग डोटा प्रिंका गांधी वाड़रा भी यहां पर पहुंची हुई है तो तमाम जो कॉंग्रेस के दिगच निता है वो इसवाक जैपूर में पहुंची हुए राजस्थान का जो रण है वो सचकर तयार हो चुका है और देखना बड़ा ही इंट्रेस्टिंग होगा कि जीत किसे मिलती है क्योंकि तयारियां तो सभी पार्टियों के ओर से की जारे हैं एक और जहां प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी लगातार तीसरी बार राजस्थान का जारी करेगी सबसे पहले ये तस्वीरे नियूज 18 राजस्थान पर आप देख पा रहा हैं जहां पर सोनिया गांदी इस वक्त जैपूर एरपोर्ट पहुंची हुए उनके साथ कॉंग्रेस के राश्ट्री अध्याक शमली कार्जुन खडगे और महासची प्रियंका साहा दिखाई दे रहा है कुछी समय का वक्त रह गया है 19 अप्रेल को पहले चरण की वोटिंग होगी 26 अप्रेल को दूसरे चरण पर मतदान होना है और जो पार्टी है अलग-अलग वो अब पूरी तरीके से रंड में हुंकार भरती हुई नजर आ रही है राजस्थान पर आपको दिखाएंगे लगातार दिन भर की मैनिफेस्टों में कौन-कौन सी बड़ी बाते रही हैं तो जो कॉंग्रेस के तमाम दिगज नेता है वो अब एयरपोर्ट से निकलते हुए नजर आ रहा है या से सीधे वो जन्सभा की और बढ़ रहे है जहाँ पर बेसबरी से इंतजार किया जा रहा है सोनिया गांधी, प्रियंका गांधी वड्रा और मलीकारजुन खडगे का उनके साथ पूरु जिप्टी सियम सचिन पाइलट भी मौजूद है तो एकता का संदेश देने की कोशिश जो तमाम दिगज कॉंग्रेसी नेता हैं वो सभ जैपूर पर वेलकम करने के लिए पहुचे और इसके बाद अब जन्सभा की ओर बढ़ते हुए आसिफ लगाता नजर बनाये रखेगा बहुत शुक्रिया फिलाल आपका और दोसा से बड़ी खबर सामने आ रहे हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के रोट शो से जुड यह बड़ी खबर इस वक्ति आपको बता रहे हैं बीजेपी जिलाध्यक्ष प्रभू दयाल शर्मा रोट शो का रूट तयार कर रहे हैं 12 अप्रेल के रोट शो की सूचना आने के बाद से प्रश्यासन पूरी तरह से अलार्ट मोड पर है और जब जिलाध्यक्ष प्रभू जिलाध्यक्ष जेपी नडडा ने श्यामा प्रशाद मुखर्जी और दीन दयाल उपाध्याई की मूर्ति पर मल्यारपन किया इस मौके पर बीजेपी राश्टी अध्यक्ष ने कहा कि आज जहां पहुचे है चार पीढ़ियां खब गई बीजेपी आज दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी है प्रधान मंत्री के नितित्तु में धारा 370 समाथ हुई राम लिला की प्राण प्रतिष्ठा हुई इस बार पूरी ताकत से लग जाएं एंडिये 400 पार करेगी संकल्प के साथ आगे बढ़ें आज भारतिय जन्ता पार्टी जिस मुकाम पर आदर्णिय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के नितित्तु में पहुँची है उस यात्रा में 4455 पीडियां खब गई और उनके तप के कारण उनके योगदान के कारण उनकी तपस्या के कारण जो उन्होंने वैचारी का दिष्ठान के लिए खून पसीना एक किया उस कारण से आज प्रधान मंत्री मोदी जी के नितित्तु में भारतिय जन्ता पार्टी दुनिया की सबसे बड़ी पार्टी बनी है आजर्णिय प्रधान मंत्री मोदी जी के नितित्तु में धारा 370 समाप्त हुई राम जन्भूमी और राम लल्ला की प्राण प्रतिष्ठा हुई प्रिपल तलाक समाप्त हुआ और इसी तरीके से जो हम एकास मानवाद की बात को लेकर चले थे उस एकास मानवाद को अंतोदे और अंतोदे के बाद सबका साथ सबका विखास सबका विश्वास के साथ समावेश किया गया और यह आहँआ है कि इस वार मोदी जी के नितृत में 2024 में हम पूरी ताक़त से लग जाएं और इस चुनाव में NDA 400 पार करेगी इस संकल्प को दोरा और इस संकल्प को पूरा करें और इसके लिए घरघर संपर्क हर लाभारती से संपर्क हर बूत पर अपना कारे और बूत पर कारे के मार्धियम से और प्रधानमंत्री मोदी जी का संदेश पहुंचाएं फिर एक वार मोदी सरकार और इसके साथ साथ यह मोदी की गारंटी है जो गारंटी पूरे होने की गारंटी लेती है तो हैं पार्टी के स्थापना दिवस पर पीम मोदी ने पार्टी कारेकरताओं को बधाई दी उन्होंने पार्टी के पूराने निताओं को याद किया और उनके त्याक की वज़े से ही पार्टी के यहां तक पहुँचने का जिक्र किया इसके साथ ही PM मोधी ने कहा कि आज BJP देश की सबसे पसंदिदा पार्टी है जो राश्ट्र प्रथम के मंत्र के साथ साथ जन जन की सेवा में जूटी है PM ने 2024 लोकसभा चुनाव में एक बार फिर से BJP की सरकार बनने की भी बात कही तो देश बर में BJP की ओर से स्थापना दिवस मनाया जा रहा है तो वहीं जैपूर में भी भाजपा का पैताली सुमा इस्थापना दिवस मनाया गया भाजपा प्रदेश कार्याले में मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा ने पार्टी का जंडा फैराया इस मौके पर चुनाव प्रभारी डॉक्टर विनैस सहस्त्र बुद्धे समेथ पार्टी के पदाधी कारी और तमाम कारेकरता मौजूत रहें इस दौरान CM ने कॉंग्रेस पर जम कर निशाना साथा इस पहले जिस कांग्रेस के पूरे देशने लड़ाई लड़ी थी मादवा कानमी ने कहा था कि इस कांग्रेस को आजा की दिलाने तक इस्ताफ नावी इसको बजन कर दिया जाए लेकर नोनोने इसको खश्म नहीं किया और उसके नाम का लाग लेदे के लिए ये कांग्रेस पार्टी आगे चली और आज लड़े का हो अंट्रिम सरकार बढ़ी थी उस अंट्रिम सरकार में ही दो धाराएं बन गए और उको धाराएं जिने बन गए कि अको लोग से जिनोंने अपने अपको शर्वश नोचावर करते हुए देश को आजादी दिला-ने का काम गिया एको लोग से जो निस्वात वाव से एक एक नी दो दो तीन तीर पीडिया उनकी इस आजादी की लड़ाई में कपने लेकिन जब देखा देश की आजादी के पास देश की दिता ठीक नहीं है तो वो सी मंत्री मंदल से इस्ती बादे करके चंसन के नाम से तो लोग सबाच उनाव के रण में बाजी मारने के लिए निताओं ने जुबानी हमले तेश कर दिये हैं और ये दिन प्रति दिन बढ़ते चले जा रहे हैं ये रिपोर्ट देखें लोग सबाच उनाव का शंकनात होते ही नेताओं में जुबानी जंग तेज होती जा रही है बीजेपी और कॉंग्रेस के नेता एक दूसरे पर जम कर प्रहार कर रहे हैं प्रदेश की शिक्ष्य मंत्री मदन दिलावर ने एक दिन पहले ही कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष गोविंदे सिंग डोटा सरा और पूर्ब सीम पर तीखा हमला बोला था अब इस बार उन्होंने पूरी कॉंग्रेस को निशाने पर लिया है कोटा में शुक्रवार को दिलावर ने कॉंग्रेस को उखार फेकने की बात कही इधर दिलावर की जील जाने वाले बयान पर कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष गोविंद सिंग डोटा सरा ने पलडवार किया है उन्होंने कहा कि शिक्षा मंत्री मांसिक संतुलन खो चुके हैं तो इधर चूरू के रण में बीजेपी निता राजवंद राठोर ने कॉंग्रेस पित्याशी राहूल कस्वा गोनिशा ने पल लिया कुल मिलाकर जैसे जैसे लोग से वह चुनाओ की तारीखे नजदी के आती जा रही हैं वैसे वैसे जुबानी हमले तेज होते जा रहे हैं लेकिन नेताओं के ये विक्तिकत हमले सियासत में कौन सा नयाद ध्याय लिखेंगे ये देखने बाली बात होगी ब्यूरो रेपोर्ट निउस 18 राजस्थान तो बाडमेर में भी लोकसभा चुनाव पूरे शबाब पर है केंद्रिया मंत्री और विजेपी प्रतियाशी के लास प्रचार अभियान को धार देने में लगे हैं इस दौरान उन्होंने निउस 18 राजस्थान से खास बातचीत की उन्होंने कहा लोकसभा की जनता का विश्वास उनके उपर है और वो प्रधान मंत्री के विकास मॉडल को जनता पसंदी करती है जल्द ही प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी का बाड़ मेर दौरा बन रहा है एक बार फिर से बीजेपी प्रदेश में 25 की 25 सीटे जीतेगी राजस्तान में लोकसभा के चुनाओं की चुनाओं परचार्ज हो है वो अपने चर्म पे है बाड़ मेर जैसन में बालोत्रा लोकसभा च्छेतर में इस बार तिरकोणी मुकाबले के अंदर बीजेपी से कैंदरी क्रिशी राज्य मंत्री केला चोद्री पर एक बार फिर विस ज़लारण क्या है ऐसा है कि आपने पिछली बार भी देखा होगा कि कई लोग यह बात कर रहे थे कि क्या परिदान मंद्री नेटरत नमीके और भारती जिंदा पार्शन में प्र नेंचे के लिए काम की और इंपाश सालों के निदर पर दान में प्र लिएक काम किया है आज गरीब के लियान की जोज़ना हो हुआ हैं और जैंते हैं और कि नियु हो जट्राइइव बनायों बहरत जा रहे हैं और तो कि मेड़ने चेतर नमागे बढ़ रहे हैं भारत की अदाम दुनिया में हो रहा है इसलिए मैं आप से कहना चाहता हूं कि आने वाले समय के अंदर राजस्तान की जनता है तो परदानमंति नरंदर मोडीजी के साथ है और भारती जनता पारिटी के साथ है और निची प्रूप से परिणा मा पर फिर राजस्तान में 25 की 35 सीटे जीट करके 400 पार बीजेपी सीटे लेके आएगी और एक बार फिर देश के परदानमंति नरंदर मोडी बनेंगे लेकिन परिणाम क्या होगे ये चार जून को मालूंते लोगे कैमरामेन गनपत के साथ नेमना देथा नूजेटीन बार मे इस बुलिटिन में फिलाल इतना ही आगे देखें महरो राजस्तान सेहोगी रविंदर के साथ नमस्कार